Hello friends, मैं डॉक्टर VK welcome करता हूं आप लोगों का हमारे होम्योपैथिक materia medica series में। तो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रेमेडी दोस्तों, जिसका नाम है कैल्केरिया सल्फ। इसको हम कैल्शियम सल्फ्यूरिकम भी बोलते हैं दोस्तों। तो चलिए जानते हैं इस रेमेडी के बारे में और सबसे पहले एक छोटा सा ओवरव्यू करेंगे दोस्तों, उसके बाद चलेंगे इसके की यूजेस पर और जानेंगे सबसे ज़्यादा यूज़ ये रेमेडी कहाँ पर आती है फ्रेंड्स, और अंत में चलेंगे इसकी रेमेडी प्रोफाइल पर दोस्तों, जहाँ पर हम पेशेंट के मेंटल सिम्टम्स को समझेंगे, उसके फिजिकल सिम्टम्स को समझेंगे दोस्तों, एंड सबसे लास्ट में दोस्तों हम उसकी मोडेलिटीज़ को समझेंगे कि उसको, उस पेशेंट को किस चीज़ से आराम मिलता है, किस चीज़ से उसकी सिम्टम्स और ज़्यादा एग्रावेट हो जाते हैं, यानी कि किस चीज़ से उसकी समस्या और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो फ्रेंड्स, कैल्केरिया सल्फ के पेशेंट में आपको दो तीन चीज़ें समझनी है, जिसमें जहाँ भी आपको दोस्तों ये पॉइंट हमेशा अपने माइंड में रखना है, जब भी आपके पास कोई एब्सेस, बॉयल्स या कोई फोड़े फुंसियों वाला केस आए जिसमें पस बन चुकी हो, फ्रेंड्स याद रखिए पस बन चुकी हो, तो अगर वो पस कैसी हो, बहुत ही गाढ़ी पस हो और येलोइश यानी कि पीली और बहुत ही गाढ़ी पस हो, तो फ्रेंड्स कैल्केरिया सल्फ वहां पर काम आती है। फ्रेंड्स, एक किताब में इस प्रकार से भी बताया हुआ है कि जैसे ही हमें सुपरेशन हो जाता है यानी कि पस फॉर्मेशन हो जाती है, तो तुरंत हमारे दिमाग में साइलीशिया या हिपर सल्फ आती है, बट कैल्केरिया सल्फ उससे भी ज़्यादा डीप एक्टिंग रेमेडी है दोस्तों। कैल्केरिया सल्फ जो है साइलीशिया से भी ज़्यादा डीप एक्टिंग रेमेडी है, क्योंकि साइलीशिया की जो पस होगी वो एक तो बदबूदार होगी और उसका जो डिस्चार्ज होगा यानी कि पस में से जो बहेगी पस वो पतली होगी, वो गाढ़ी नहीं होगी, वो जैसे पानी जैसे होगी। बट कैल्केरिया सल्फ की पस में आपको याद रखना है, ये जो पस फॉर्मेशन होगी वो एक तो गाढ़ी होगी, येलोइश कलर की होगी और बदबूदार बिल्कुल नहीं होगी दोस्तों। तो फ्रेंड्स, ये दो तीन चीज़ें हमें याद रखनी रखनी है। चलिए अब हम चलते हैं इसके की यूजेस पर दोस्तों और समझते हैं सबसे ज़्यादा यूज ये रेमेडी कहाँ पर आती है। तो की यूजेस में सबसे पहला पॉइंट दिया हुआ है friends, mucous membrane discharge specially thick yellow coloured catarrh and lumpy mucus with cough. तो फ्रेंड्स, इसके पहले पॉइंट में भी यही बताया हुआ है कि म्यूकस मेम्ब्रेन में से जो भी डिस्चार्ज होगा यानी कि दोस्तों पस बन चुकी होगी, स्पेशली वो पस कैसी होगी, येलो होगी और बहुत ही ज़्यादा थिक होगी और लंपी म्यूकस भी पाई जा सकती है खांसी के दौरान। अगर बहुत ज़्यादा खांसी है उसके साथ साथ लंपी म्यूकस पाई जा रही है, लंपी मतलब बहुत ही गाढ़ी सी एक बॉल टाइप पस आ रही है दोस्तों खांसने के दौरान, तब भी हम कैल्केरिया सल्फ की तरफ जा सकते हैं। सेकंड पॉइंट में बात की गई है suppuration, yellow discharge of pus in wounds and other skin condition such as eczema, acne as well as glands and bones. तो फ्रेंड्स, ये बताया गया कि कहीं पर भी यानी कि एक बुक में बताया गया फ्रेंड्स, अगर कहीं पर भी यानी कि बॉडी के किसी भी पार्ट में ऐसी पस देखी जाए जिसमें थिक और येलो डिस्चार्ज हो दोस्तों, तो हम कैल्केरिया सल्फ का इस्तेमाल कर सकते हैं। बट एक बुक में दोस्तों ऐसा भी बताया गया है कि अगर हड्डी तक वो जो वुंड्स है यानी कि जो घाव है अगर हड्डी तक फैल गया यानी कि हड्डी सड़ने लग गई है तो कैल्केरिया सल्फ ज़्यादा काम नहीं करती है, ये म्यूकस मेम्ब्रेन पर ज़्यादा काम करती है, जैसे कि इसके फर्स्ट पॉइंट में भी बताया गया है। तो अगर बोन्स तक अफेक्शन आ जाए समस्या का तो फ्रेंड्स उस टाइम पर हम कैल्केरिया फ्लोर की तरफ जा सकते हैं। बट कैल्केरिया सल्फ में ये याद रखिएगा दोस्तों, किसी भी म्यूकस मेम्ब्रेन में इस प्रकार की पस आपको दिखे तो हम कैल्केरिया सल्फ की तरफ जा सकते हैं, भले ही वो ग्लैंड्स हो, भले ही वो कोई वुंड हो, भले ही वो एक्ने हो, भले ही एक्जिमा के अंदर भी अगर ऐसी पस बन जाए तब भी हम इसकी तरफ जा सकते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया इसका की यूजेस। चलिए अब चलते हैं डायरेक्ट इसकी रेमेडी प्रोफाइल पर दोस्तों, और जानते हैं कि उसके जो पेशेंट होगा उसके मेंटल सिम्टम्स किस प्रकार के होंगे एंड फिजिकल सिम्टम्स किस प्रकार के मिलेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये आ गए हम कैल्केरिया सल्फ की रेमेडी प्रोफाइल पर। चलिए लाइन बाय लाइन समझते हैं ताकि आप लोगों को आसानी रहे। Calcarea sulph is best suited to people who tends to be timid and fearful, specially of birds. ये बहुत ही मुख्य पॉइंट है दोस्तों। बहुत ही कम रेमेडीज हैं, यानी कि गिनी चुनी रेमेडीज ही होंगी जिसमें जो फियर है वो पंछियों से बहुत डरता है ये वाला पेशेंट, यानी कि उसके मेंटल सिम्टम्स में ये बात अगर आप पूछेंगे, उसके फियर्स में जाएंगे तो वो आपको बताएगा कि मुझे पंछियों से बहुत ज़्यादा डर लगता है। और जहाँ भी कैल्केरिया हमें मिले दोस्तों, यानी कि कैल्शियम हमें मिले, तो उस कैल्शियम की जो मेन थीम है दोस्तों वो ही यही है कि मैं बहुत ज़्यादा वीक हूँ, बहुत ज़्यादा कमज़ोर हूँ। तो इसमें भी दोस्तों इसी प्रकार से बताया हुआ है कि बहुत ज़्यादा शाय है एंड फियरफुल है, टिमिड है एंड फियरफुल है दोस्तों। तो टिमिड का मतलब यही है दोस्तों कि नर्वस हो जाता है बहुत जल्दी, बहुत ज़्यादा शाय होता है वो पेशेंट, और उसके साथ साथ बहुत ज़्यादा डरता है। और किस चीज़ से डरता है? खासकर वो पंछियों से डरता है दोस्तों। तो उसी अपनी जो टिमिडनेस है, उसकी जो फियर है, उसकी जो शाय है, उसे छिपाने के लिए वो बाहर की दुनिया को कुछ अलग ही दिखाता है दोस्तों। वो बहुत ज़्यादा बॉसी बन के दिखाता है, यानी कि बहुत ज़्यादा ऐसे दिखाएगा कि मुझे सब कुछ पता है, मैं सब कुछ जानता हूँ, मैं किसी से डरता नहीं हूँ, मैं किसी भी चीज़ का सामना कर सकता हूँ। और अगर दूसरे से गलती होगी तो उस पर वो चिल्लाएगा, उससे गुस्सा हो जाएगा, उस पर जेलस हो जाएगा। बट अगर वही चीज़ उस पर बीतती है तो वो अपने आप को ऐसा दिखाता है कि मैं बहुत बुद्धिमान हूँ, मैं सबसे ज़्यादा जानता हूँ, मैं इस चीज़ का सामना कर सकता हूँ। बट अगर उसके हम उसके मेंटल सिम्टम्स को डीपली स्टडी करेंगे फ्रेंड्स तो हमें समझ आएगा कि वो बहुत ही ज़्यादा टिमिड है, बहुत ज़्यादा शाय है, बहुत जल्दी नर्वस हो जाता है और बहुत ज़्यादा वो चीज़ों से डरता है। क्योंकि कैल्शियम जहाँ भी आ रहा है फ्रेंड्स, कैल्शियम की मेन थीम ही है कि मैं बहुत ज़्यादा वीक हूँ। तो उसी वीकनेस के चलते वो दुनिया को दिखाता कुछ और है, यानी कि दुनिया को अपना बनाना चाहता है कि मेरे पास भीड़ रहे, मैं दुनिया को अट्रैक्ट कर लूँ ताकि उस चीज़ से मुझे स्टेबिलिटी मिले। जितनी दुनिया मेरे पास आसपास रहेगी, यानी कि जितनी ज़्यादा दुनिया मुझे सपोर्ट करेगी, उतनी ज़्यादा मेरे अंदर स्टेबिलिटी आएगी और मेरे अंदर एक स्ट्रेंथ आएगी। तो यही चीज़ उसमें भी दिखा रखी है फ्रेंड्स। उसकी नेक्स्ट लाइन में यही बात बताई है, they may compensate for their timidity by being argumentative and bossy and can be terribly jealous. तो यही बात दोस्तों इन्होंने इस प्रकार से बताई है कि वो आर्ग्यूमेंट करेगा दोस्तों, किसी भी से रिलेटिव से, दोस्तों से, और बताया कि ये तेरे बस का नहीं है, मैं तो इसे ऐसे कर देता, मैं वैसे कर देता, इस प्रकार से अपनी बड़ाई वो हमेशा करता रहेगा। बट अगर उसके डीप जाएंगे हम तो वो बहुत ज़्यादा शर्मीला होगा और बहुत ज़्यादा शाय होगा और बहुत ज़्यादा चीज़ों से डरता भी है, और खासकर पंछियों से वो बहुत ज़्यादा डरता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट लाइन में बात की गई है friends, suppuration yellow discharge of pus are typically associated with this remedy. तो फ्रेंड्स मेंटल सिम्टम्स तो हमने समझ लिए, अब बात की उन्होंने फिजिकल सिम्टम्स की। फिजिकल सिम्टम्स हम जान ही चुके हैं दोस्तों, येलो थिक डिस्चार्ज होगा, बॉडी में कहीं पर भी हो तो ये रेमेडी काम आ सकती है फ्रेंड्स, और खासकर म्यूकस मेम्ब्रेन में। आगे बात की गई है friends, Calcarea sulph is generally prescribed once the pus has found the vent. तो फ्रेंड्स जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही ये बात बताई थी कि पस बन चुकी हो, यानी कि पस ने अपना रास्ता बना लिया हो, एक हॉल बना लिया हो, यानी कि अगर एक फोड़ा आपके पास एक केस आया जिसमें पेशेंट को बहुत सारे फोड़े हैं या एब्सेस बोलते हैं फ्रेंड्स, फोड़ा फुंसिया है, तो उस केस में अगर पस बन चुकी है, यानी कि वो पस बाहर आ चुकी है और पस कैसी है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, और पस अगर खून मिली हुई है, यानी कि बहुत ज़्यादा गाढ़ी पाई जाती है और उसके साथ साथ अगर खून मिला हो तो हम कैल्केरिया सल्फ की तरफ जा सकते हैं दोस्तों। साइलीशिया में पस बहुत ही वाटरी डिस्चार्ज होगा, यानी कि ऐसा लगेगा बिल्कुल पतली पस है, पानी जैसी पस है और उसमें बदबू रहेगी। तो फ्रेंड्स कैल्केरिया सल्फ और साइलीशिया में यही एक डिफरेंस है, क्योंकि सबसे ज़्यादा साइलीशिया यूज़ होती है फ्रेंड्स अगर पस बन जाए उस केस में, एंड हिपार सल्फ यूज़ होती है, और इसके साथ साथ दोस्तों mercurius sulph and belladonna first stage में काम आती है फ्रेंड्स। बट ये बताया गया है कि इन सबसे ऊपर, इन सबसे भी ज़्यादा डीप एक्टिंग ये मेरा रेमेडी है दोस्तों कैल्केरिया सल्फ। तो इसी में आगे बताया गया है friends, the pus may affect wound and other skin condition such as eczema as well as the mucous membrane, glands and bones. तो फ्रेंड्स पस कहीं पर भी हो, भले ही वुंड्स हो, एक्जिमा हो गया हो, एक्ने हो गए हो, म्यूकस मेम्ब्रेन्स पर हो गए हो या ग्लैंड्स पर हो गए हो, एंड इसमें दोस्तों बोन्स की भी बात की गई। बट मैंने जैसे कि आपको स्टार्टिंग में बताया था कि एक materia medica में ऐसा भी बताया हुआ है कि अगर वो हड्डी में अंदर तक वो घाव पहुंच जाए और वहां से पस बन रही हो तब ये रेमेडी काम नहीं आती दोस्त। मैं आपको अपना एक लाइव केस भी बता दूं दोस्तों, एंकल वाले एरिया में बिल्कुल हड्डी तक उस एक बच्चा था 15-16 साल का, उसको बिल्कुल गल गया था, यानी कि वो बहुत ज़्यादा पस निकलती थी और वो पस बहुत ज़्यादा निकलती थी दोस्तों कि इंजेक्शन्स लगवाने के बाद भी उसकी पस नहीं रुक रही थी। इसलिए उन्होंने डिसीजन लिया था कि अब हम होम्योपैथिक मेडिसिन चलाएंगे। तो वो केस मेरे पास आया फ्रेंड्स, एंड उसमें सबसे पहले तो ये देखा गया कि बहुत ज़्यादा बदबूदार पस थी। तो फ्रेंड्स मैंने साइलीशिया से ही उसको स्टार्ट किया था एंड धीरे धीरे फिर मैं कैल्केरिया सल्फ पर आया दोस्तों, उसकी बदबू बिल्कुल बंद हो गई थी और अब वो उसकी पस बहुत ज़्यादा गाढ़ी बन गई थी। तो फ्रेंड्स कैल्केरिया सल्फ में वो केस सॉल्व कर दिया था। तो कैल्केरिया सल्फ मैंने तब दी जब वो हड्डी वाला घाव तो भर गया, अब उसकी स्किन की लेयर पर वो घाव रह गया था, यानी कि उसके अंदर जो पस थी वो बहुत ज़्यादा थी, परंतु स्टार्टिंग में वो हड्डी तक पहुंच चुकी थी दोस्तों। तो तब मैंने साइलीशिया का इस्तेमाल किया, तो जैसे जैसे धीरे धीरे वो घाव भरा और वो घाव अब ऊपरली लेयर पर रह गया था, बट उसके अंदर जो पस थी अब उसने अपना रूप बदल लिया था फ्रेंड्स, वो बहुत ज़्यादा गाढ़ी बन गई थी एंड उसकी बदबू चली गई थी और उसका जो डिस्चार्ज हो गया था वो येलोइश कलर का हो गया था। तब मैंने कैल्केरिया सल्फ का इस्तेमाल किया फ्रेंड्स एंड वो पेशेंट 100% रिकवर हो गया था। तो इस प्रकार से कैल्केरिया सल्फ भी दोस्तों अगर आप प्रॉपर केस टेकिंग करके देंगे तो 100% ये रेमेडी रिजल्ट दिखाती है। नेक्स्ट लाइन में बताया गया है दोस्तों, healing generally occur slowly and और not at all. तो अगर पेशेंट को हीलिंग स्लो भी हो रही हो, बिल्कुल भी ना हो रही हो, तब भी हम इस रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि आप कोई और रेमेडी इस्तेमाल कर रहे हैं और उसमें पेशेंट को चोट लगने के बाद हीलिंग बहुत लेट होती है, जैसे कि साइलीशिया में देखा गया है फ्रेंड्स, तो तब भी हम इस रेमेडी को इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि कुछ सिम्टम इसके साइलीशिया से भी मिलते हैं। आगे बात की गई है friends, typical mucous membrane discharges include thick yellowish coloured catarrh accompanied a cold और thick yellow lumpy mucus with a cough. तो इसमें कफ की भी बात की गई है दोस्तों कि अगर खांसी है और उसके साथ साथ बलगम आ रहा है, और बलगम किस प्रकार का है दोस्तों, बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, लंपी है और उसके साथ साथ बहुत ही ज़्यादा येलोइश कलर का है, तब भी हम इस रेमेडी की तरफ जा सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये तो हो गया दोस्तों इसका ओवरव्यू। चलिए अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की, जो की है मोडेलिटीज़। तो फ्रेंड्स इस पेशेंट को आराम कब मिल रहा है, तो इसके सिम्टम बेटर कब हो रहे हैं friends, for open air, for heat, for uncovering, for bathing. तो यानी कि वो एरिया जहाँ पर पस बन रही होगी उस एरिया को जब वो अनकवर करेगा, यानी कि खुला रखेगा, तो उसको बेटर फील होता है दोस्तों, और नहाने से इसको बेटर फील होता है, और थोड़ा सा हीट अगर वो उस एरिया पर रखेगा तो बेटर फील होगा। सिम्टम में अग्रावेशन कब हो रहा है दोस्तों, for cold and damp, for draft, for walking rapidly. तो ज़्यादा ठंड से उस जगह पर एग्रावेशन पाया जाएगा फ्रेंड्स, और अगर वो पेशेंट बहुत तेज़ तेज़ चलेगा तो उस एरिया पर अगर जोर पड़ेगा तब भी उसको एग्रावेशन होगा दोस्तों। और कोई ड्राफ्ट, फॉर ड्राफ्ट, ड्राफ्ट से इनका संबंध है दोस्तों, कोई एकदम से झटका लगा, कोई खिंचाव आया, तब भी इसमें एग्रावेशन पाया जा सकता है। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया कैल्केरिया सल्फ का एक ओवरव्यू। आशा करता हूँ आप लोगों को आज ये समझ आए होगा दोस्तों कैल्केरिया सल्फ रेमेडी। बट अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी क्वेरी को जरूर कंप्लीट किया जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, कल आपसे फिर मिलेंगे एक नई रेमेडी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।